नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद बाकोलिया एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel Dhairya study point में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में अपन देखने वाले हैं कि आपके एग्जाम की जो कॉपी होगी वो किस प्रकार अपन को भरनी है, किस प्रकार उसमें entry करनी है ताकि कोई मिस्टेक ना हो। यदि रोल नंबर भरने में बहुत सारे स्टूडेंट कर देते हैं गड़बड़, तो उससे क्या होता है कि आपका रिजल्ट नहीं आता है। तो एक एक चीज़ अपन देखने वाले हैं। ये आपके सामने दिख रही है कॉपी, ये चाहे आप बीए कर रहे हो, BSc कर रहे हो, बीकॉम कर रहे हो, first year, second year, final year, या फिर एमए कर रहे हो या फिर बीएड कर रहे हो, सबके लिए राजस्थान यूनिवर्सिटी की एक सी कॉपी होती है और यही फॉर्मेट होता है। इसमें 36 पेज होते हैं और ये फॉर्मेट थोड़ा धुंधला धुंधला दिख रहा है क्योंकि मार्केट में इस प्रकार की कॉपी नहीं मिलती है। राजस्थान यूनिवर्सिटी खुद प्रिंट करा के कॉलेजों में भेजती है, इसीलिए कहीं से ये जो फॉर्मेट है ना वो मैंने लिया है और इस फॉर्मेट को मैंने पेज पर उतार लिया है ताकि मैं सही तरीके से आपको समझा सकूं। वो का वो फॉर्मेट है, इसको बढ़िया तरीके से भरकर मैं बताने वाला हूँ। इसमें अपन को एडमिट कार्ड की भी आवश्यकता होगी। ये मैंने एडमिट कार्ड ले लिया है, राजस्थान यूनिवर्सिटी का ही है, और इसके बाद में एक साथ भरकर इसमें मैंने समझा रखा है, तो ये तो बाद में देखेंगे। सबसे पहले मोटी मोटी चीजें देख लेते हैं कि क्या क्या मिस्टेक नहीं करनी है। एक तो है ना जो कॉपी में अपन कहाँ कहाँ अपन को entry करनी है वो मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ, ठीक है। ये जो भाग है इस भाग में कोई entry नहीं करनी है, इस भाग में टच भी नहीं करना है क्योंकि वो जो एग्जामिनर होगा कॉपी जांच करेगा वो इसमें अंक देगा। इसमें भी कोई entry नहीं करनी है। अपन का काम कहाँ कहाँ का है, सिर्फ ये वाला भाग, ये वाला भाग और ये पूरा का पूरा जो दिख रहा है आपको, इसमें अपन को बढ़ना है। तो अब मैं बड़े तरीके से आपको बता दिया कहाँ कहाँ आपको बढ़ना है, कहाँ कहाँ छोड़ना है, ठीक है। इसके बाद में इस वाले फॉर्मेट में अपन भरकर देखते हैं क्योंकि वही है फॉर्मेट अभी मैंने दिखाया है ना, ऐसे कैसे मैंने उतार लिया, बहुत मेहनत लगी इसमें उतारने में, बॉक्स बनाने में, ये सारी सारी चीज़ें। पहला आपके सामने दिख रहा है, सबसे पहले तो ये ये पता होना चाहिए आप कि आप क्या कर रहे हो, आपको सबको पता होगा। मान लीजिए आप बीए कर रहे हो या फिर BSc कर रहे हो या फिर बीकॉम कर रहे हो और फर्स्ट ईयर में हो, नॉन हो या रेगुलर हो। मान लीजिए नॉन हो तो आप कैसे लिखोगे, मान लीजिए आप बीए कर रहे हो तो अपन कैसे लिखोगे, बीए पार्ट फर्स्ट, कोष्टक, कोष्टक के अंदर रेगुलर और एग्जाम 2024, ऐसे लिखना है। स्क्रीन पर दिख रहा है ऐसे कैसे यहाँ पर लिखना है, ठीक है। इसके बाद में सब्जेक्ट, आपको पता है आप बीए कर रहे हो तो बीए यहाँ पर लिख दोगे सब्जेक्ट में, ठीक है, बीए लिख दिया। यदि आप BSc कर रहे हो तो BSc लिखोगे और बीकॉम कर रहे हो तो बीकॉम कर लिखोगे और एमए कर रहे हो तो एमए लिखोगे या बीएड कर रहे हो तो बीएड लिखोगे। इसके बाद में पेपर, मान लीजिए आप बीए पार्ट फर्स्ट में हो, कभी भी ऐसा नहीं लिखा जाता है बीए फर्स्ट ईयर, ये गलत है, बीए पार्ट फर्स्ट, ठीक है। तो बीए कर रहे हो मान लीजिए और आपका पेपर है हिस्ट्री का, ठीक है। हिस्ट्री में मान लीजिए आप प्राचीन भारत का इतिहास आपका पेपर है, तो प्राचीन भारत का इतिहास नहीं उतारना है। मान लीजिए आपका हिस्ट्री का फर्स्ट पेपर है तो यहाँ पर क्या लिखना है, हिस्ट्री फर्स्ट ऐसे लिखना है, ठीक है। आगे और बढ़िया तरीके से मैं समझा दूंगा, तो वो डालना है आपको। इसके बाद में पेपर कोड, ये जो पेपर कोड होते हैं वो आपका पेपर जो आता है उस पर लिखे हुए होते हैं, लेकिन अपन को ये कॉपी तो पहले भरनी होती है, तो फिर कहाँ से लाएं? तो या तो आप जो सामने अध्यापक बैठा हुआ है उससे पूछ सकते हो, वो बता देगा। यदि आपको नहीं पता है तो जब वो साइन करने आए आपकी कॉपी पर, क्योंकि दो अध्यापक साइन करने भी आएंगे आपकी कॉपी पे, तो उस टाइम पूछ कर लिख लेना, या फिर पेपर जब आए तो उसमें देखकर यहाँ पर लिख लेना। चार अंकों का आता है ये। लेकिन एक बात हमेशा ध्यान में रखना कि आप यदि कोई, कोई सा भी कॉलम है ना जो यदि आपको भरा नहीं जा रहा है ना, तो अपना दिमाग नहीं लगाना है, उस एग्जामिनर से पूछ लेना, वो बढ़िया तरीके से बता देगा, ठीक है। तो ये पेपर कोड है ना जो पेपर पर मिलेंगे, और या फिर आप है ना जो टीचर से पूछ लेना। इसके बाद में डे ऑफ एग्जाम, एग्जाम का दिन, तो मान लीजिए सोमवार है तो सोमवार लिखोगे, बुधवार है तो बुधवार, हिंदी में भी लिख सकते हो, इंग्लिश में भी लिख सकते हो, तो जो वार है ना वो आपको बढ़िया तरीके से लिखना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ तक, अ, क्लियर हो गया। डेट ऑफ एग्जाम, किस डेट को आपकी एग्जाम है। मान लीजिए तीन मई आज हो गई, तीन मई को एग्जाम हो, मान लीजिए होती है आपकी, तो आप कैसे लिखते हैं, जीरो तीन, कौन सा महीना है, पांचवा, जीरो, इसके बाद भी दो हज़ार चौबीस, ऐसे लिखना है, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर हो गई। इसके बाद में सेशन कि कौन से टाइम आपकी एग्जाम है, यदि सात से दस के बीच में एग्जाम है तो इस पर क्लिक करोगे, यदि आपकी ग्यारह से दो के बीच में एग्जाम है तो ये क्लिक करोगे, और यदि है ना जो तीन से छः बजे के बीच में एग्जाम है तो इवनिंग टाइम लिखो पर क्लिक करोगे। तो ये देखना होगा कि आपकी एग्जाम किस टाइम में है। तो बढ़िया तरीके से मैंने समझा दिया है। इस कॉलम में अपन को कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। अब आ जाता है मेन रोल नंबर, ठीक है, रोल नंबर आ जाता है। रोल नंबर कैसे, रोल नंबर आपको एडमिट कार्ड में देखने हैं, ठीक है। ये मान लीजिए एडमिट कार्ड है किसी का, तो इसमें रोल नंबर यहाँ पर लिखे हुए होते हैं, या इसमें है ना जो दो तीन चीजें अपन को मिल जाएंगी। एक तो रोल नंबर, एक एनरोलमेंट नंबर जो होते हैं ये भी इंपॉर्टेंट है सारे के सारे। तो अपन को रोल नंबर क्या हो सकता है, तो सत्रह बयालीस छह सौ दो। एक चीज और ध्यान में रखना, इनके अंक गिन लेना कि कितने अंक हैं। तो इसमें कितने अंक हैं, सात अंक हैं, ठीक है। ये काम आएगा कैसे मैं बताऊंगा आपको। कभी-कभी क्या होता है कि आपके रोल नंबर के जो अंक है ना वो कम होते हैं। इसमें कितने हैं देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात है तो शुरू से ही स्टार्ट कर दो, सत्रह बयालीस छह सौ दो, पहले ये बढ़ लेना है पूरा का पूरा। इसके बाद में ये बढ़ने के बाद में इनको ये जो बॉक्स ये जो गोल गोल दे रखे हैं इनको बढ़ना है। एक, एक जो है इसके नीचे आ जाओ, इस पर भर दोगे ऐसे कैसे, ये सात नंबर है तो सात नंबर नीचे आ जाओ, ये रहा सात नंबर, इसको है ना जो भरना है, ऐसे दे रखा होगा आपको कॉपी में। इसके बाद में चार नंबर को भरोगे तो ये आ जाओ यहाँ पर, इसको भर दोगे। इसके बाद में दो, दो को यहाँ पर भर दोगे। इसके बाद में छः, छः। इसके बाद में ज़ीरो, तो ज़ीरो का जो एक ऊपर है ना, जो ज़ीरो का भी लाइन आएगी, तो मैंने वो लाइन लाइन नहीं लिखी है, मैं शायद मिस भूल गया यहाँ पर। इसके बाद में छः का कॉलम भर दिया, ज़ीरो का ऊपर भरोगे एक के ऊपर, इसके बाद भी दो का यहाँ पर क्लिक कर दोगे, ठीक है। तो ये तो रोल नंबर की बात होगी, बड़े तरीके से भरना है। अब ये यहाँ पर है ना, बहुत सारे स्टूडेंट है ना मिस्टेक कर देते हैं। ये ये अपन को कहाँ पर मिलेगा, एडमिट कार्ड में मिलेगा, अभी भी हमने देखा भी है। तो एडमिट कार्ड में चलते हैं, ये यहाँ पर, ये देखो यहाँ पर एनरोलमेंट नंबर अट्ठारह ऑब्लिक उनहत्तर चार सौ उनसठ। तो शुरू के जो अट्ठारह हैं ऑब्लिक के पहले वो ईयर हैं अट्ठारह, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले ईयर लिखोगे तो वो अट्ठारह है ना, यहाँ पर डाल दोगे। आपके है ना जो क्या आएँगे चौबीस, दो हज़ार चौबीस, तो हाँ चौबीस आएगा वहाँ पर लिखा हुआ, तो चौबीस यहाँ पर लिख दोगे आप। इसके बाद में इसको वैसे भर दोगे आठ, और इसके बाद में सॉरी एक, उसके बाद में आठ, यहाँ पर इसको भर दोगे। इसके बाद में ये नंबर जो है ना वो आगे के भर दोगे, ठीक है। तो ये नंबर यहाँ पर आ जाओ, ये नंबर बाकी के जो बचे हुए हैं ना उनहत्तर चार सौ उनसठ, तो इनको एक बार गिन लेना, क्योंकि कभी कभी कम अंक हो जाते हैं वहां पर बॉक्स ज्यादा हो जाते हैं। तो ये पांच अंक हैं, ठीक है, उनहत्तर चार सौ उनसठ, तो पांच अंक हैं। सबसे पहले हमने गिन लिया। इसके बाद में यहाँ पर बॉक्स गिनो कि कितने बॉक्स हैं, ये चीज विशेष रूप से ध्यान में रखना। एक दो तीन चार पाँच छह, छह बॉक्स आएंगे वहां पर। तो हमारे पास में तो पांच अंक है ना, तो ये जो शुरू का है ना इसमें जीरो लगाना है, और इसके बाद में उनहत्तर और आगे के जो अंक है ना चार सौ उनसठ, ठीक है। तो बॉक्स गिनने का और अंकों को गिनने का ये फायदा है, यदि आप है ना जो नहीं गिनोगे तो डायरेक्ट यहाँ से स्टार्ट कर दोगे, उनहत्तर यहाँ से स्टार्ट कर दोगे तो वो गलत हो जाएगा, फिर यहाँ पर खाली रह जाएगा। तो इस बात का आप ध्यान रखोगे, फिर इसको भर दोगे। यहाँ तक क्लियर हो गया। इसके बाद में इसको भरना है सेंटर कोड। इसके बाद में ये जो बॉक्स है सेंटर कोड और उसके बाद में पेपर कोड। तो पेपर कोड हमने यहाँ पर जो भी लिखा था, मैंने बताया था आपको कि पेपर कोड मान लीजिए यहाँ पर तिरपन उनचालीस लिख दिया, चार अंकों का आता है, एग्जामिनर से पूछ लेना। तो इसमें लिख लो, लिख लोगे आप तिरपन उनचालीस, मान लीजिए उनचालीस लिख दिया आपने। तो इन बॉक्सों का ऐसे कैसे भर दोगे, जहाँ पर जैसे जैसे मैंने बताया वैसे वैसे। इसके बाद में सेंटर कोड जो होगा वो आपके एडमिट कार्ड में दे रखा होगा। तो मान लीजिए ये जो एडमिट कार्ड है जिसका भी है उसका सेंटर कहाँ पर आया था, तीन सौ इकहत्तर L B S government college Kotputli Jaipur. तो ये जो तीन सौ इकहत्तर आप देख रहे हो ये उसका सेंटर कोड है, ठीक है। और सेंटर कोड है ना जो कभी बदलता नहीं है, एक ही रहेगा हर एग्जाम में, ठीक है। तो या फिर है ना आप टीचर से पूछ लेना कि इसके सेंटर कोड कहाँ है। तो तीन सौ इकहत्तर है ना, तो यहाँ पर चार बॉक्स दे रखे हैं, तो सबसे पहले जीरो लगानी है, उसके बाद में तीन सौ इकहत्तर लगा दो और फिर भर दो जीरो, उसके बाद में तीन को भर दो, उसके बाद में सात को भर दो, इसके बाद में किसको भरोगे, एक को भर दो। ये सारी सारी फॉर्मेलिटी पूरी हो जाएगी। इसके बाद में आपको क्या करना क्या है, ये क्या है पेपर नंबर, कि आपका पेपर कौन सा है। जैसे मान लीजिए आपके एक एग्जाम हो गया, दूसरा एग्जाम देने जा रहे हो, मान लीजिए सबसे पहले आप पहला एग्जाम ही देने जा, जा रहे हो। जैसे मान लीजिए हिस्ट्री फर्स्ट का पहला एग्जाम है, तो पहला एग्जाम है तो एक लगाओगे यहाँ पर। मान लीजिए दूसरा एग्जाम है तो दो लगाओगे, तीसरा एग्जाम है तो तीन लगाओगे, और चौथा एग्जाम है तो चार लगाओगे। तो मान लीजिए आपका तीसरा एग्जाम है तो तीसरा एग्जाम ऐसे कैसे तीन भर दोगे, ठीक है।
इसको भर दोगे। ये सारी सारी फॉर्मेलिटी बढ़िया तरीके से पूरी करनी है। इसके बाद में वापस वही चीज़ें आ जाएंगी, क्योंकि ये दो जगह दो पार्टों में बांट दी जाती है बाद में जब आगे जाती है ना कॉपी, तो इसलिए भरवाता है दो बार। तो नेम ऑफ एग्जाम, तो आपको क्या लिखना है, आपका जो है BA part, BA part first regular exam 2024 ऐसे भरना है। तो बढ़िया तरीके से आप भर दोगे। इसके बाद में डेट ऑफ एग्जाम, डेट आप लिख दोगे 3 मई 2024, ठीक है, ऐसे लिख दोगे। इसके बाद में सब्जेक्ट लिखनी है, सब्जेक्ट मैंने बढ़िया तरीके से आपको बताई थी, यहाँ पर हमने भरा था ना सब्जेक्ट, वही आ रही है चीज़ें यहाँ पर। सब्जेक्ट बीए लिख दोगे आराम से, बीए लिख देना, बीए कर रहे हो तो। इसके बाद में सेंटर नेम, जो आपका सेंटर है एडमिट कार्ड पे देख लेना बढ़िया तरीके से। जैसे मेरा ये है तो ये पूरा का पूरा जो सेंटर है ना वो मैं भर दूंगा वहाँ पर, ठीक है। इसके बाद में ये थोड़ा आगे चला गया मैं। इसके बाद में यहाँ पर पेपर ऑफ विथ नोमेनक्लेचर, ठीक है, तो यहाँ पर है ना जो क्या लिखना है, आपके पेपर का नाम लिखना है, पूरा का पूरा लंबा नाम लिखना है। जैसे आपका प्राचीन भारत का इतिहास है तो प्राचीन भारत के इतिहास को आप यहाँ पर उतार दोगे, इंग्लिश में भी उतार सकते हो, हिंदी में भी उतार सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मान लीजिए मेरा है ना जो चौथा पेपर है, तो ये मैं ऐसे कैसे उतार दूंगा, एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री, ठीक है, तो ये ऐसे कैसे उतार दूंगा। यदि मान लीजिए आपका ये पेपर है तो ये उतार दो। तो यहाँ तक बात आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। इसके बाद में ये साइन का ऑप्शन आता है, सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, तो यहाँ पर आपका है ना जो हस्ताक्षर यहाँ पर आ जाएगा, और यहाँ पर साइड में दो हस्ताक्षर और करने हैं, और वो कौन करेगा, टीचर करेगा। तो इस वाले कॉलम में मत करना, ये देख लेना, ये यदि लिखा हुआ हो ना तो वहां पर आप कर देना। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बड़े तरीके से मैंने समझा दिया। अब मैं एक साथ पूरी चीजें क्लियर कर देता हूँ, ठीक है, एक साथ भर रखी है मैंने। आपको क्या करना है, BA part first regular exam 2024, यदि आप फर्स्ट ईयर में हो, बीए कर रहे हो और रेगुलर कर रहे हो तो, यदि नॉन कर रहे हो तो नॉन लिखो, बीएससी कर रहे हो तो बीएससी इसकी जगह आ जाएगा, बीए की जगह, ठीक है, सब्जेक्ट बीए। इसके बाद में पेपर मान लीजिए हिस्ट्री का फर्स्ट पेपर है तो हिस्ट्री फर्स्ट, इसके बाद में पेपर कोड लिखोगे तिरपन उनचालीस, इसके बाद में डे ऑफ एग्जाम सोमवार, इसके बाद में इस प्रकार आप डेट भर दोगे, ग्यारह से दो के बीच में है तो इसको भरोगे नून, इसके बाद में ये पूरा का पूरा इस प्रकार आपको भरना है, ठीक है। ये ऐसा नंबर है सर, एनरोलमेंट नंबर जो है ना वहाँ पर एडमिट कार्ड, वो देख लेना बढ़िया तरीके से, और कोई मिस्टेक नहीं करनी है। यदि कुछ समझ में नहीं आए तो फिर वापस है ना जो अपने टीचर से आप पूछ सकते हो। ये सारी सारी चीज़ें मैंने बढ़िया तरीके से समझा दी है। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। कोई मिस्टेक मत कर देना। यदि कोई चीज़ समझ में नहीं आए इस वीडियो को दोबारा देख लेना, और फिर भी नहीं समझ में आए तो सामने जो टीचर होता है उसको प्यार से पूछ लेना। ऐसा मत करना कि मेरी थोड़ी बहुत इंसल्ट हो जाएगी, ये है ये वो है। कई स्टूडेंट होते हैं जो नहीं पूछते कि भाई मेरे को तो ऐसे लोग सोचेंगे कि मेरे को तो कुछ आता ही नहीं है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। पहली बार एग्जाम दे रहे हो तो कॉपी आपको यदि समझ में कमी आएगी तो उनसे पूछ लेना बढ़िया तरीके से। वो पहले बोल देते हैं कि भाई गलत मत पढ़ देना, ठीक है। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। और एक चीज़ और, जब भी आप एग्जाम देने जाओ तो यहाँ पर आज लिखा हुआ है कि एक आईडी है ना अपने साथ में जरूर लानी होगी और 20 मिनट पहले पहुंचना है। यानी आप है ना जो 20 मिनट पहले है ना जो अंदर रूम में लेना स्टार्ट कर देते हैं वो।
तो अपनी आईडी है ना अपने साथ में ले जाना चाहिए, आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, फोटो वोटो, ये सब है ना सारी सारी चीज़ें आपको ले जानी होंगी, ठीक है। तो सारी सारी चीज़ें मैंने क्लियर कर दी। यदि कोई डाउट है आपका तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूले। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब।